नमस्कार आपका हमारे यूट्यूब चैनल अनीता एंड अनिल के जन में स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं गोल्वकपों का अलग अलग तरीके का पानी हम बनाएंगे एक इमली का मीठा पानी धनिये पुदिने का खटा मीठा पानी और एक हीम का पानी चलिए बनाते हैं पहले इमली का मीठा पानी यह मैंने इमली होके रखी वी थी इसको अच्छे से हाथ से मेश कर लेते हैं ताकि इसमें कोई बीज हो तो वह निकल जाए यह दो बीज थे इसको हम निकाल लेते हैं और इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे अब हम इमली के पल्प को मिक्षी के वे जार में डालकर इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे अब हम इमली के पल्प को जो अपने मिक्सी में पीसा था उसको चान लेते हैं यह मैं उसी बर्तन में चानवा हूं जिसमें हमेज की पानी तियार करना है अब इमली का पल्प गैस पे गरम हो रहा है इसमें हम दाल देंगे गुड़ गुड़ करीब बने एट डली करीब सो ग्राम करीब डाला है अब हम इसमें डालते हैं चुट्की बर हीम करीब 3-4 चमच कादा नमक आदा चमच सफेद नमक 3-4 चमच लाल मिर्च और एक चमच बुनावा जीरा तो करीब एक चुधाई चमच काली मिर्च अब इसको अच्छी जांच में मिक्स कर बॉल करो देंगे अब 1-4 चमच जिंजर पाउडर भी इसमें डाल देंगे और इसको इसमें मिक्स कर देंगे अब हम इसमें डालते हैं थोड़े से तर्बूज के जीज इसमें डालते हैं इमली का पल्प करीब साथ चमच अब हम इमली के पानी में डालते हैं पल्प में ये थोड़ी सी चुटकी भर हीग बरब इसमें मिक्स कर लेते हैं और करीब डालेंगे इसमें दो कप पानी अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम इसको थोड़ा था चैक कर लेते हैं अब थोड़ा था इसको चैक कर लेते हैं नमक थोड़ा कम है इसमें नमक और डालते हैं अब हमारा इमली का खटा मिठा पानी तयार है अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी बूंदी इसको भी रख देते हैं और हींग कर पानी की त्यारी कटते हैं अब हम गनाते हैं हींग वाला पानी इसमें हमने डाल दिया है धनिये पुदिने का बल्क और यह थोड़ा सा करीब दो चम्मच इमली का पल्क करीब आदा थोड़ी सी जादा हींग इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम डालते हैं इसमें बरफ इसको मिक्स कर लेते हैं अब इसमें डालते हैं करीब डेड़ कप पानी अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं अब हम इसमें डालते हैं थोड़ी सी बूंदी करीब आदा चम्मच सफेद नमक आदा चम्मच कादा नमक आदा चम्मच गुनावा जीरे का पाउडर और इसको इसमें मिक्स कर लेते हैं अब इसको पानी को थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा नमक कम है नमक टाल लेते हैं अब हमारा हीम का पानी तयार है अब हम बनाते हैं हरा खटा और थीखा पानी इसके लिए मैंने इसमें डाला है दनिया पुदीना जैदा पुदीना थोड़ा कम तीन हरी मिर्स डाली है आप अपने स्वाद के नुशार कम ज्यादा कर सकते हैं और यह एक इंस अद्रक का टुपड़ा इसमें हम डालते हैं करीब आदा कप बानी अभी मिक्सी में इसको ब्लेंड कर लेगें अब हम इसके धनिया पुदिना के मिक्सर को बॉल में निकाल लेते हैं अब हम इसमें डालेंगे एक निम्बू का रस अब हम गनिया पुदिने के इसको मिक्सर को इसमें चान लेते हैं अब हम इसमें डालते हैं चुटकी वर हींग करीब एक चम्मच काला नमक आदा आदा चम्मच सफेद नमक बन फॉर्ड चम्मच काली मिर्ज एक चम्मच बुनेवे जीरे का पाउडर और थोड़ा सा जल जीरे का पाउडर अब इसको अच्छे से इसमें मिक्स करते हैं अब हम डालते हैं इसमें थोड़ी सी बरफ कि यह पाणी ठंडा जी पीने में आनन दाता है इसको इला लेते हैं और परीब कुछ है मिक्स कर देते हैं इसमें मां इसमें थोड़ी ऑसे और अब आम ज़ी इसमें रहिका इसमें मिक्स कर देते हैं अब हम हम स्कुर को को हमें बत मस्तों बहुत् harus गयुत आप्सजीन अब पानी त्यार हो गया है अब हम तीनों पानी को गिलास में डाल कर गोल कप्पों के साथ में सर्व करेंगे अब इसमें डालते हैं हींग वाला पानी जैसे ही दोनों पानी को भी गिलास में डाल कर डाल लेंगे हमने गोल गप्पे पहले ही बनाके रखे वे थे उन गोल गप्पों को आलू की फिलिंग्स में बरकर पानी के साथ सब्सक्राइब